दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास है। देख सकते हैं मेरा एटीएम कार्ड जो कि पंजाब नेशनल बैंक का है, कुछ महीनों पहले यहाँ पे एक्सपायर हो चुका था। उसके बाद मेरे पास यहाँ पे नया एटीएम कार्ड आया है। तो आज के इस वीडियो में आपको मैं पूरी तरीके से गाइड करूँगा कि अगर आपका भी पंजाब नेशनल बैंक का एटीएम कार्ड एक्सपायर हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिए। चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं मेरा कार्ड है जो कि कुछ दिन पहले एक्सपायर हुआ था और मेरे पास नया एटीएम कार्ड भी आ चुका है। तो अब मैं आपको बताता हूं कि अगर आपका एटीएम कार्ड एक्सपायर हो चुका है या फिर एक्सपायर होने वाला है तो क्या करना है। अगर आप अपने एटीएम कार्ड को यानी एटीएम यानी अपने अकाउंट को मेंटेन रखते हैं, रेगुलर ट्रांजैक्शन करते हैं, एक्टिव यूजर हैं, तो आपका एक्सपायर होने से पहले ही आ जाएगा। ये यहाँ पे 60% केस में होता है। लेकिन अगर आपका एक्सपायर होने से पहले नहीं आता एटीएम कार्ड तो आपको यहाँ पे वेट करना है एटीएम कार्ड एक्सपायर होने का। और अगर आपका एटीएम कार्ड एक्सपायर होने के एक वीक के अंदर आपके पास नया एटीएम कार्ड नहीं आता तो फिर आपको यहाँ पे ब्रांच में जाना है और ब्रांच में उस ब्रांच में जाना है जिस ब्रांच में आपने अकाउंट ओपन करवाया था और वहाँ पे एक नया एटीएम कार्ड का फॉर्म यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे पंद्रह दिनों के अंदर आपके घर पे नया एटीएम कार्ड आ जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं ये क्यों बोल रहा हूँ कि आपका एटीएम कार्ड एक्सपायर हो जाए तभी आपको बैंक में जाना है और एक वीक का इंतज़ार करना है। ऐसा इसलिए क्योंकि मेरे साथ एक केस हुआ था। जैसे मान लीजिए मेरा एटीएम कार्ड एक्सपायर हुआ और दूसरे दिन मैं बैंक पहुंच गया और नया एटीएम कार्ड का फॉर्म फिल कर दिया। उसके बाद मेरे पास दो दो एटीएम कार्ड आ गए। एक तो अपने आप जो एक्सपायर होता है वो आ गया और एक जो मैंने फॉर्म फिल किया था उसका भी एटीएम कार्ड आ गया। तो इसलिए आप ध्यान रखिए कि अगर आपका एटीएम कार्ड एक्सपायर होता है तो एक वीक के बाद ही बैंक में जाइए। एक वीक तक अगर नहीं आता उसके बाद ही यहाँ पे एक नया एटीएम कार्ड का फॉर्म आप यहाँ पे फिल कीजिए। तो यही था इस वीडियो में, आपको सारा डिटेल अच्छे से पता चल गया होगा। फिर भी थोड़ा सा भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching.